सो हाय दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य राज और आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो के अंदर। दोस्तों अगर आप एक डी एस एल आर या फिर mirrorless camera को यूज़ करते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आठ टिप्स। उसके बाद दोस्तों आपकी जो फोटो होती है या फिर वीडियोग्राफी आप करते हो उसमें दोस्तों शार्पनेस काफ़ी ज़्यादा आएगी, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपके पास कैमरा नहीं है फिर भी आप ये वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि ये सेम चीज़ आपके मोबाइल फ़ोन के ऊपर भी अप्लीकेबल है, लेकिन कुछ पॉइंट्स को छोड़ के। और दोस्तों इसी वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसा कैमरा का सेटिंग बताने वाला हूं जिसकी मदद से आपका जो शार्पनेस है वो इंक्रीज होगा ही होगा। पॉइंट नंबर वन, दोस्तों यहाँ पे जो लोग भी पहले से कैमरा वगैरह को यूज़ कर रहे हैं, जिनको कुछ टाइम हो चुका है यहाँ पे कैमरा को यूज़ करते हुए, उन्हें तो दोस्तों ये चीज़ अच्छी तरीके से पता है कि हमारे कैमरा का जो लेंस होता है उसको हमेशा क्लीन रखना है, ठीक है। लेकिन दोस्तों काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम अपने फ्रेंड्स को देते हैं फोटोग्राफी करो, मेरा फोटो को क्लिक करो, उसके बाद होता क्या है कि उनके जो फिंगरप्रिंट्स है वो आपके कैमरा के लेंस के ऊपर लग जाता है। उसके बाद दोस्तों आपकी जो कैमरा की जो फोटो क्वालिटी फिर वीडियो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो आप ये खुद से ट्राई करके ज़रूर से देख सकते हो। लेकिन पॉइंट नंबर वन यही है दोस्तों कि आपको हमेशा अपना जो कैमरा का लेंस है उसको आपको क्लीन रखना है। और काफ़ी बार दोस्तों आपको ये भी ध्यान देना है कि जब भी आप अपने लेंस को निकालते हो या फिर लगाते हो दोस्तों मेक श्योर करना कि आप अपने कैमरा के सेंसर को या फिर अपने लेंस की दूसरे साइड को आप टच कभी भी ना करो। पॉइंट नंबर टू दोस्तों, यही है वो पॉइंट जिसकी वजह से ही दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को कैमरा में प्रॉब्लम आती है, जिनकी वजह से दोस्तों यहाँ पे उनके कैमरा के अंदर शार्पनेस बिल्कुल भी नहीं आती है फोटो में या फिर वीडियो में। वो ये है कि दोस्तों यहाँ पे उनके कैमरा में जो सब्जेक्ट होता है वो अच्छी तरीके से फोकस नहीं होता है। अब फोकस के ऊपर दोस्तों मैंने काफ़ी सारे अलग वीडियोस को तो बना रखा है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि फोकस के वजह से ही आपकी जो शार्पनेस में कमी जो देखने को मिलती है वो होती है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको अपना जो कैमरा है वो बिल्कुल करेक्ट आपको यहाँ पे फोकस करना होता है, जो भी आपका सब्जेक्ट होता है मेक श्योर करो कि वो अच्छी तरीके से फोकस में हो, ठीक है। अगर आपको फोकस के बारे में नहीं पता तो आप काफ़ी सारे वीडियोस मेरे चेकआउट कर सकते हो, आपको हंड्रेड परसेंट नॉलेज हो जाएगा। पॉइंट नंबर थ्री दोस्तों, यहाँ पे होता क्या है ना कि जब हम अपने कैमरा की मदद से जूम करके फोटो को क्लिक करते हैं दोस्तों उसकी वजह से हमारे फोटो की जो क्वालिटी है वो कम तो हो जाती है, साथ ही साथ दोस्तों उसकी जो शार्पनेस है वो भी यहाँ पे ख़त्म सी हो जाती है। दोस्तों जब भी आप फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी करो मेक श्योर करो दोस्तों कि आप कभी भी जूम का यूज़ ना करो, खासकर डिजिटल जूम का तो आप बिल्कुल भी मत यूज़ करो। यहाँ पे दोस्तों जितना ज़्यादा हो सके अगर आपको जूम करना है तो आप मैनुअली पास जाके आप वीडियो या फिर फोटो को क्लिक कर सकते हो, लेकिन आपको जूम नहीं करना है। पॉइंट नंबर फोर है दोस्तों कि यहाँ पे काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि अपना जो I S O है उसको बढ़ा के रखते हैं। दोस्तों आपको ये गलती कभी भी नहीं करना है, क्योंकि I S O बढ़ाने से आपके फोटो या फिर वीडियो दोनों में ही नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पे आपकी फ़ोटो की क्वालिटी ख़राब हो जाती है और साथ ही साथ दोस्तों उसकी शार्पनेस तो काफ़ी ज़्यादा खत्म हो जाती है। तो इसी के लिए दोस्तों आपको अपना जो I S O है आप यहाँ पे ध्यान रखना कि सिक्स हंड्रेड के ऊपर कभी भी ना रखना।
और जितना ज़्यादा कम हो सके उतना कम अगर आप I S O रखोगे तो दोस्तों उतनी बढ़िया आपकी फ़ोटो की क्वालिटी आएगी। दोस्तों यहाँ पे हमारा फिफ्थ पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है कि आपको एक फास्ट शटर स्पीड आपको यूज़ करना है। अब दोस्तों वहाँ पे दोस्तों आपके कैमरा के ऊपर शटर स्पीड का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों इसलिए काम आता है कि कितने जल्दी आपका जो कैमरा है एक फ़ोटो को क्लिक करेगा, ठीक है। दोस्तों जब भी आप फोटो को क्लिक करो तो दोस्तों मेक श्योर करना कि आपकी जो शटर स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा हो, ठीक है। अगर दोस्तों कम रहती है दोस्तों एक फ़ोटो को क्लिक करने में उसको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है कि अपना जो शटर स्पीड है उसको फोटोग्राफी करते समय हंड्रेड के ऊपर ही रखो। जितना ज़्यादा आप हाई रखोगे उतनी जल्दी आपकी फोटो जो है उसको क्लिक होगी, और जल्दी फोटो क्लिक होगी तो यहाँ पे होगा क्या कि आपके फोटो के अंदर मोशन ब्लर नहीं देखने को मिलेगा। अगर उसमें मोशन ब्लर नहीं होगा तो दोस्तों आपकी जो फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा शार्प आएगी। दोस्तों सिक्स्थ पॉइंट हमारा ये है कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे लो लाइट में फोटोग्राफी करते हो तो दोस्तों उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, क्योंकि उसमें आपको ग्रेन्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। इसका रीज़न यही है दोस्तों कि आपकी जो I S O है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है नाइट के समय में, क्योंकि दोस्तों नाइट के समय में कुछ दिखता नहीं है तो दोस्तों हमें I S O जो है उसको बढ़ाना ही पड़ता है। लेकिन आप ऐसा बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि इससे होगा क्या कि आपके फोटो और वीडियो में ग्रेन्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो दोस्तों मेक श्योर करना कि आप एक अच्छा सा लाइटिंग सेटअप आप यूज़ करो। आप चाहो तो दोस्तों यहाँ पे एक सॉफ्ट बॉक्स या फिर Ring Light का आप यूज़ कर सकते हो, ताकि दोस्तों आपका जो मेन सब्जेक्ट होगा उसके ऊपर अगर आप अच्छा सा लाइटिंग करोगे, और बैकग्राउंड में दोस्तों चाहे अच्छा लाइटिंग हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपके सब्जेक्ट के ऊपर अच्छा लाइटिंग है तो दोस्तों आपकी जो सब्जेक्ट की फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा शार्प आएगी। और दोस्तों यहाँ पे हमारा सातवां पॉइंट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, क्योंकि दोस्तों अगर आप एक अच्छा सा फोटो क्लिक करना चाहते हो, अगर आप एक किट लेंस को यूज़ करते हो दोस्तों आपको स्विच करने की ज़रूरत है, क्योंकि दोस्तों आप किट लेंस की मदद से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। दोस्तों मैं ये आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एक फिफ्टी एम एम या फिर एटी फाइव एम एम आप लेंस को परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों उसके अंदर फोटो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से क्लिक होता है, उसमें आपको ज़्यादा I S O वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि दोस्तों उसमें कम I S O में भी ज़्यादा लाइट कैप्चर होता है, ठीक है। दोस्तों मेक श्योर करो कि जब भी आप इन्वेस्ट करो तो एक अच्छे से लेंस पे ज़रूर से इन्वेस्ट करो। दोस्तों यहाँ पे हमारा एट्थ और आखिरी पॉइंट ये है कि दोस्तों यहाँ पे आपके कैमरा के अंदर आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने फोटो या फिर वीडियो की जो शार्पनेस है उसको आप बढ़ा सकते हो। तो कैसे बढ़ा सकते हो ये चलिए हम जान लेते हैं अपने कैमरा के स्क्रीन की तरफ जाके। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी मैं आ चुका हूँ अपने कैमरा के पास। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम क्या करते हैं कि अपना जो कैमरा है इसको यहाँ पे मैं ऑन कर देता हूँ। और कैमरा को ऑन करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आप क्या कर सकते हो कि यहाँ पे अपना जो डायलर है इसको आप मैनुअल वीडियो मोड पे रख सकते हो, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि आपका जो कैमरा का सेटिंग है वो कुछ अलग या फिर डिफरेंट तरह का शो करे, दोस्तों इसीलिए आपको सेम डायलर पे आपको भी रख लेना है, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है कि इस मेन्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब मेन्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको आ जाना है अपने थर्ड नंबर पे, ठीक है। फर्स्ट वाले इस रेड वाले सेक्शन के अंदर आपको थर्ड नंबर पे आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पिक्चर स्टाइल आपको देखने को मिलता है, ठीक है। दोस्तों सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों मेक श्योर कर लेना कि आपका ऑटो के अलावा बाकी कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ये मेरा स्टैंडर्ड पे सिलेक्टेड है, इसलिए ये ब्लू कलर का शो कर रहा है, ठीक है। दोस्तों मान लीजिए आपका जो भी यहाँ पे सिलेक्टेड है उसके ऊपर दोस्तों आपको इस, इस तरह से लेके चले आना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली इन्फो वाले बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है ताकि आप यहाँ पे उस सेटिंग को एडजस्ट कर पाओ, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे मैंने इन्फो वाले बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे दोस्तों शार्पनेस आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे ये है दोस्तों शार्पनेस की स्ट्रेंथ, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों शार्पनेस की जो स्ट्रेंथ है ये बाय डिफॉल्ट दोस्तों बीच में होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। दोस्तों आप क्या कर सकते हो कि इसको दोस्तों आप क्या कर सकते हो सेट वाले बटन के ऊपर क्लिक करके और भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। बाय डिफॉल्ट ये फोर पे होता है। दोस्तों शार्पनेस की यहाँ पे जो स्ट्रेंथ है इसको आप कुछ कैमरा में इस तरह से बढ़ा सकते हो, ये आपकी मर्जी है दोस्तों, आप एक दो बार चेक कर सकते हो, थोड़ा थोड़ा करके आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो। उसके बाद दोस्तों जितना भी आपको शार्पनेस पसंद आए वहाँ पे आप यहाँ पे सेट कर पाओगे।
I hope दोस्तों आप सब लोग को आज के जो वीडियो था ये आप सभी को पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप कैमरा या फिर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।